तीसरे अध्याय के आठवें सूत्र में ashtavkra कह रहे हैं राजा जनक से कि हे राजन, जो इहलोक और परलोक के विषय भोग से विरक्त है, जो नित्य अनित्य का विवेक करने लगा है और जो मोक्ष की कामना रखता है, कितने आश्चर्य की बात है कि मुक्ति से वह भी भयभीत होता है। मुक्ति से वह भी भयभीत होता है। कौन? जो मुक्त होने की आकांक्षा करता है। कहने का क्या तात्पर्य है? ashtavkra कह रहे हैं कि वह व्यक्ति, वह पुरुष, वह मनुष्य, वह जीव जिसने इस पृथ्वी लोक के भोगों की व्यर्थता को जान लिया, जिसने स्वर्ग के भोगों की भी व्यर्थता को जान लिया, और जिसको इस बात का विवेक है कि क्या नित्य है, क्या अनित्य है, क्या शाश्वत है, क्या क्षणभंगुर है, जिसे इसका विवेक है और जो ये सब जानने के बाद मोक्ष की कामना करता है, उसको भी जब मुक्ति का विकल्प उपलब्ध होता है तो वो भी मुक्ति से भय खाने लगता है, भयभीत होने लगता है। ये कौन सी बात हो गई? जिसको मुक्ति चाहिए उसको जब मुक्ति मिलती है तो वो मुक्त होने से भयभीत हो रहा है। ये बात सुनने में ही आश्चर्यचकित करने वाली लग रही है। क्यों? शिष्य तो आया ही था मोक्ष की खातिर, फिर ये भय की बात कैसी? मोक्ष से भला किसी को कैसा भय और क्यों? हम कहते हैं कि भारत पहले अंग्रेजों का गुलाम था और आज काले अंग्रेजों का गुलाम है, लेकिन उसका उद्धार कब हुआ? उसने गुलामी छोड़ी कब? लोग तो आज भी मानसिक बेड़ियों में जकड़े हुए हैं। वही बात यहां है। गुरु के पास शिष्य आते हैं माता पिता, परिवार और समाज की गुलामी छोड़कर गुरु की गुलामी स्वीकारने के लिए। उसने उन सब की गुलामी छोड़ दी और यहां गुरु के लिए गुलाम हो गया। गुरु के शिष्य होंगे सैकड़ों, हजारों, लाखों। ऊपर ऊपर से मामला ऐसा ही लगता है कि जैसे सब मुक्ति पाने के लिए ही आए हों, लेकिन ऐसा नहीं है। इसीलिए तो सुना है ना, कृष्णमूर्ति किसी के गुरु नहीं होना चाहते थे, साफ मना करते थे, मैं किसी का गुरु नहीं, तुम मेरे शिष्य नहीं, हम तो बस बात कर रहे हैं। क्योंकि जब हम किसी की छत्र छाया में होते हैं तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं रह जाती है। किंतु मुक्त होने का तो मतलब ही होता है कि अब तुम्हारी सारी जिम्मेदारी अपने ही ऊपर तुमने ले ली।
स्वतंत्रता में, मुक्ति में किसी तरह का कोई सहारा नहीं होता। तुम सारे सहारों से छुटकारा पा लेते हो, लेकिन हम सहारे छोड़ना नहीं चाहते। जीवन मुक्त होने की बात तो छोड़ ही दो, मोक्ष पाने की बात तो छोड़ ही दो। तुमसे अगर कहा जाए कि समाज में और परिवार में जिन मुद्दों पर, जिन बातों पर, जिन चीजों के लिए तुम हाँ कह देते हो, उस हाँ को बस ना में बदल दो, और जिन जगहों पर तुम ना कह देते हो उन जगहों पर हाँ कह दो। हाँ को ना में बदल दो और ना को हाँ में बदल दो, तो तुम्हारे पैरों तले से जैसे जमीन ही खिसक जाएगी। पिता सामने आएंगे और तुम्हें आदेश देंगे और तुम पूछोगे कौन तुम? हमारे पिता थोड़ी ना हो, जिसको तुमने पैदा किया वो तो गया, कब का मर चुका, वो तुम्हारे माध्यम से आया था, हम तो कोई और हैं। कहो हाँ को ना और ना को हाँ, नहीं कह पाओगे। अब ये भय कितना बड़ा है, तुमने अगर कह दिया तो तुम बिल्कुल अकेले हो जाओगे, कोई सहारा ना बचेगा, अहंकार टूटने लगेगा, शून्य होने लगेगा, क्योंकि उन्हीं सबसे तो उसकी हस्ती है, उन्हीं के माध्यम से तो उसने अपनी पहचानें खड़ी कर रखी है। अब वो भयभीत ना हो तो क्या हो, वो कांपे नहीं तो क्या। और मुक्ति का अर्थ तो यही है कि हर पहचान से, हर बंधन से आजाद हो जाना। इसका मतलब यह नहीं है कि उसको निकाल फेंक दिया, बस जो सत्य है उसे स्वीकार लेना कि ऐसा ही है। तो ashtavkra कह रहे हैं जनक से कि राजन, तुम क्या बात करते हो आश्चर्य की, तुमने क्या जान लिया अभी? अभी ठहरो। वो जो आत्मज्ञानी हो जाता है, वो जो सब जानता है, जिसने सारे भोगों की व्यर्थता को, सारे भोगों की अनित्यता को उसने जान लिया है, उसे सब पता है कि यह संसार उसे कुछ नहीं दे पाएगा। भले ही यह संसार अभी ही क्यों ना मिट जाए, किंतु फिर भी उस संसार से मुक्त होने में भी उसे भय पकड़ता है। यही तो आश्चर्य है। और तुम कह रहे हो कि तुम मुक्त हो गए इतनी जल्दी, इतनी आसानी से। देखो, कहीं धोखा तो नहीं खा रहे हो। यदि बंधनों से मुक्त होने का चुनाव हमारे पास है, तो इससे कौन सी बात पता चलती है कि वास्तव में हमारे बंधन हमारा ही चुनाव है, हमारी गुलामी हमारा ही चुनाव है।
बंधन ने हमें नहीं बांधा है, वह तो अभी टूट जाए लेकिन उसे आप नहीं छोड़ना चाहते। वह अभी छूट जाए लेकिन आप उसे नहीं छोड़ना चाहते। डर है बेसहारा हो जाने का। लेकिन जैसे ही मैंने कहा बेसहारा, तो आपके मन में एक छवि आ गई होगी, एक भिखमंगे की तरह फिरते व्यक्ति की, बुजुर्ग, बीमार सा, गंदे कपड़े, बरसों से नहाया नहीं। लेकिन बेसहारा शब्द कोई गंदा शब्द नहीं है। ध्यान दो शब्द पर। हम बेसहारा हो जाने से डरते हैं, किंतु बेसहारा शब्द बहुत प्यारा है। लेकिन संसार, तुम्हारा समाज बेसहारा शब्द को लाचारगी, कमजोरी, भिखमंगी का प्रतीक समझता है। बेसहारा यानी वह जिसके पास अपने सिवा अब किसी का अवलंबन, किसी का सहारा ना रहा। कितने आश्चर्य की बात है, उसके पास किसी का सहारा नहीं, वह बेसहारा होकर भी है। वह बेसहारा है फिर भी है, और सिर्फ है ही नहीं, न जाने कितनों का वो सहारा है। बेसहारा माने जिसने सारे सहारे छोड़ दिए संसार के। ऐसा ही एक उपनिषद भी है जिसका नाम है निरालंब। मुक्त पुरुष वह जो निरालंब हो गया, जिसने सारे अवलंबन, सारे सहारे छोड़ दिए, या कहो कि सारे सहारों की व्यर्थता को जान लिया और निरालंब हो गया, बेसहारा हो गया, सारे अवलंबन छोड़ दिए। लेकिन जब मुक्ति का क्षण आता है, मुक्ति का क्षण कब आता है? जब जान लिया क्या इहलोक और परलोक के विषय भोगों की व्यर्थता को, जब इस बात का विवेक करने लग गए कि क्या नित्य है और क्या अनित्य है, क्या शाश्वत है और क्या क्षणभंगुर है, क्या नश्वर है, और इसके साथ जब मोक्ष की कामना है तो मुक्ति का क्षण आता है। किंतु वहीं पर डर भी आता है, बिल्कुल बेसहारा हो जाने का, अकेले हो जाने का, स्वयं के मिट जाने का। क्योंकि जब सच्चाई नजर आ गई तो बंधन की भी सच्चाई नजर ही आ गई होगी। दिख ही गया होगा कि बंधनों ने हमें नहीं बांधा है, हमने बंधनों को पकड़ रखा है। झांको अपनी जिंदगी में, जिन्हें भी तुम अपने बंधन समझते हो, अपने दुख का कारण समझते हो, क्या वह तुम्हारा अपना ही चुनाव नहीं है? और तुम झांकोगे तो तुम ना नहीं कह पाओगे, नहीं कह सकते ना, क्योंकि वह तुम्हारा ही चुनाव है।
और तुम्हारा बंधन तुम्हारे दुख का कारण तुम्हारा चुनाव नहीं है यदि, तो अभी इसी क्षण उसे ना कहने का विकल्प तुम्हारे पास है। कहो उसे ना। क्यों नहीं कह पा रहे हो? विकल्प उपलब्ध है उसे ना कहने का, लेकिन तुम ना नहीं कहोगे। बल्कि कभी बंधन खुद छूटने को या टूटने को भी आए तो और कस के उसे पकड़ लोगे, जकड़ लोगे, क्योंकि वहां स्वार्थ है। बंधन में स्वार्थ है, सुरक्षा है। गुलामी में सुरक्षा है, स्वार्थ है, जिम्मेदारी नहीं है। और वहां गुलामी है, पर कम से कम तुम बचे तो रहते हो। और जहां तुम मुक्त हो गए वहां तुमसे सब छिन गया, सारी पहचाने, सारा नाम, तुम अकेले हो गए। माने वहां तो तुम बचते ही नहीं हो, तुम तुम होते ही नहीं, अहंकार मिटता है। तो गुलाम है तो कम से कम हम तो हैं, गुलाम है पर हैं, और मुक्ति में हम ही नहीं है। मुक्ति का मतलब ही होता है हम हमसे मुक्त हो गए, स्वयं से मुक्त हो गए। तुम कहते हो पति बंधन है, पत्नी बंधन है, कोई स्वार्थ ना हो तो कौन पत्नी सहन करेगी किसी भी पुरुष को? कोई स्वार्थ ना हो, कोई सुरक्षा ना हो तो कौन बेटा बाप की सुनेगा? कौन मजदूर किसी मालिक की गालियां खाएगा? मगर गुलामी है, पर गुलामी में स्वार्थ है, सुरक्षा है, जिम्मेदारी बहुत थोड़ी है। इसलिए मोक्ष भयभीत करता है, क्योंकि मोक्ष का मतलब बिल्कुल असुरक्षा में जीना, अपनी जिम्मेदारी पर जीना, अनिश्चितता में जीना। मैंने कई ऐसी स्त्रियों से बात की है जो पति के दुर्व्यवहारों से परेशान होकर के उससे आज़ाद होना चाहती थी या हो गई थी, तो घंटे भर तो उन्होंने अपनी व्यथा कथा सुनाई, घंटे भर अपने साथ हुए गलत व्यवहार का रोना रोने के बाद वे क्या कहती हैं पता है? वे कहती हैं एक व्यक्ति है, एक पुराना दोस्त है, उससे कभी किसी समय पर हमारा प्रेम हुआ करता था, कभी कभार उससे अब भी बात हो जाती है, वो हमें अच्छे से समझता है, हम भी उसे अच्छे से समझते हैं। मैं कहता हूं कि अभी एक बंधन से तो आजाद हुए नहीं, एक दलदल से तो बाहर आए नहीं, तुम दूसरे में गोता लगाने को तैयार हो। ये क्या है? इनको मुक्ति नहीं चाहिए, इनको सस्ती गुलामी चाहिए, चाहिए गुलामी ही। ये मुक्त नहीं होना चाहते, ये खुद बंधन चुनते हैं।
इसीलिए तो ashtavkra कह रहे हैं कि, कि जनक देख लो कहीं भ्रम में तो नहीं हो, क्योंकि इहलोक और परलोक के भोगों की व्यर्थता को देखने वाले और नित्य अनित्य का विवेक रखने वाले, मोक्ष की कामना करने वाले मुक्ति से अक्सर भयभीत हो जाते हैं, क्योंकि मुक्ति तुम्हें बिल्कुल अकेला खड़ा कर देगी, निराधार, बेसहारा, निरालंब, बिल्कुल असुरक्षा में, बिल्कुल अनिश्चितता में तुम्हें खड़ा कर देगी। वहां हर कोई डगमगा जाता है, कांप जाता है, भयभीत हो जाता है, और तेरे चेहरे पर तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। कहीं तेरी घोषणाएं झूठी तो नहीं है, या वास्तव में तू मुक्त हो गया है? मोक्ष का अर्थ है बेसहारा हो जाना, निरालंब हो जाना, कोई सुरक्षा, कोई निश्चितता, कोई सहारा नहीं। हम अकेले होने से डरते हैं, इसीलिए कोई ना कोई, कुछ ना कुछ हमें चाहिए होता है सहारे के रूप में। और यही हाल हमारे जीवन में परलोक के संबंध में है। इंसान देखा ना, ये इंसान समाज में तथाकथित धार्मिक इंसान जो थोड़े बहुत पुण्य कर्म करता भी है, वह इसी लालच में करता है कि स्वर्ग मिल जाएगा, सुरक्षा मिल जाएगी, भोगने को मिल जाएगा, कुछ तो निश्चितता हो जाएगी। और इनसे कहो कि तुम्हें इन सब की व्यर्थता देखकर इन सबसे मुक्त ही हो जाना है, तो बताओ जब इनसे कहा जाएगा कि मोक्ष का क्षण आ गया, चुन लो, तो ये भय क्यों नहीं खाएंगे? समाज और संसार को छोड़कर गुरु की गुलामी की और गुलुम गुरु की गुलामी छोड़ दी तो कहां जाएंगे? इतनी भीड़ इतने लंबे समय तक देखा ना गुरुओं के पास कैसी लगी रहती है और क्यों लगी रहती है। वही लोग बीसों तीसों वर्षों से पड़े हुए हैं, क्यों? इतने समय में तो समझ आ ही गया होगा, नित्य अनित्य का विवेक आ गया होगा, इहलोक परलोक की व्यर्थता दिख गई होगी, विषयों और भोगों की व्यर्थता दिख गई होगी। क्यों नहीं गुरु का भार उतार देते, थोड़ा कुछ उनके काम को सहारा दे देते, उसे आगे बढ़ा देते। पर ashtavkra कह रहे हैं कि जनक ऐसा नहीं होता है, मुक्ति से भय लगता है। हमारे बंधन, हमारी गुलामी हमारा चुनाव है। तुम कहते हो बॉस खून चूसता है, लेकिन कैसे छोड़ें? बच्चे हैं, पत्नी है, जीवन बीमा है, हेल्थ इंश्योरेंस है, ये सब करा रखा है, उसका खर्चा है, ये कहां से दूंगा? काम ना करूं, बॉस की गुलामी ना करूं तो कैसे ये सब काम आगे बढ़ेगा?
देख रहे हो? अच्छा, बच्चे करे हैं, अपने आप आ गए क्या वो? कौन लाया और किस लिए लाया? बुढ़ापे की अपनी सुरक्षा की खातिर तुम ही तो उनको लाए हो और कहते हो बंधन है। बीमा कराया है सुरक्षा की खातिर और कहते हो बंधन है। चुकाओ। ये बंधन खड़े किए किसने और किसके लिए? अहंकार स्वयं को हर तरह से सुरक्षित कर लेना चाहता है और मोक्ष में यही सुरक्षा, यही निश्चितता होती है जो टूटती है। मोक्ष में बंधनों से नहीं मुक्त हुआ जाता है, मोक्ष में इन सुरक्षा, इन निश्चितताओं के घेरे को तोड़ा जाता है। आप भी जीवन में बंधनों से नहीं डरते हैं, क्योंकि बंधन तो आपने खुद पकड़े हैं। आप परेशान होते हैं रिश्तों से, कामों से, पर इनको तो आपने ही चुना है ना। पर इससे भी ज्यादा किस चीज से परेशान होते हो? इन नौकरी जिससे परेशान हो उसके छूट जाने से। जो सुरक्षा तैयार कर रखी है, जिसके कारण जीवन में थोड़ी बहुत निश्चितता है, उसके बिखर जाने से डरते हैं। और मोक्ष का अर्थ होता है कि तुम्हें उन सारी सुरक्षा की तैयारियों की व्यर्थता दिखा दे और बिल्कुल एक ऐसे मैदान में खड़ा कर दे जहां तुम पूरी तरह अकेले हो, असुरक्षित हो, कुछ भी निश्चित नहीं है। मोक्ष से व्यक्ति इसलिए डरता है क्योंकि उसमें अहंकार को पूरा ही मिट जाना होता है। और अहम ऐसा मोक्ष क्यों चाहे जिसमें स्वयं को ही मिटना पड़ता हो? अपने को बचाने के खातिर वह मोक्ष से भय खाता है। कबीर साहब कहते हैं ना कि जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं। तुम ही तुम्हारा बंधन हो, तुम्हें तुमसे ही मुक्ति चाहिए और उसके लिए तुम्हें ही मिटना होगा। अब भय लगे नहीं तो क्या हो, लगेगा ही भय। हम तो आए थे कि मुक्ति मिलेगी, हम तो ये समझते थे कि बंधन बाहर है, उनसे मुक्त हो जाएंगे, लेकिन यहां तो पता चल रहा है कि हम ही बंधन है और हमें ही मिटना होगा। तो भय पैदा होता है। जैसे जैसे मुक्ति के क्षण निकट आते हैं, भय पैदा होता है, क्योंकि सब कुछ टूटने, बिखरने, छूटने लगता है, सबकी व्यर्थता और नकलीपन दिखने लगता है। और ये दिखने लगता है कि सब नकली ही है, सब व्यर्थ ही है, तो फिर तो ये सब छूट जाना है। और इन्हीं सब से तो मैं की अहंकार की हस्ती है, तो वो भय खाने लगता है। हम तो ऐसा समझते हैं कि अगर मुक्त होने का अवसर मिले तो हम तुरंत उसे चुन लेंगे। लेकिन ashtavkra कह रहे हैं जनक से कि वे व्यक्ति जो ये जान चुके हैं, जो ये देख चुका है और जो ये देख पा रहा है कि क्या नित्य है, क्या अनित्य है, क्या क्षणभंगुर है, वो देख पा रहा है कि सब नश्वर है। वह व्यक्ति जिसने हर तरह की विषय वासना और उसके भोग की व्यर्थता को भी जान लिया है, वह व्यक्ति जिसने पृथ्वी, स्वर्ग और नर्क हर लोक के यथार्थ को जान लिया है और उसकी व्यर्थता को पहचान लिया है और केवल अब मोक्ष की आकांक्षा करता है। बड़े आश्चर्य की बात है राजन कि ऐसे व्यक्ति को भी जब मोक्ष का, मुक्ति का विकल्प उपलब्ध होता है, तब वह भी मुक्ति से भयभीत होता है। कितनी कड़ी तपस्याएं करते हैं शिष्य भक्तजन, ऊपर ऊपर से जैसे हम सब तैयार हो जाते हैं मुक्त होने के लिए, लेकिन भीतर गहराई में जो अहम वृत्ति रहती है वह मुक्त नहीं होना चाहती, क्योंकि अहम वृत्ति के मिटने का नाम ही तो मुक्ति है। मन कह देता है कि मुक्त होना है, कर्म हम वैसे करने लग जाते हैं, लेकिन मन चाहे कितना ही कहे कि मुक्त होना है, जब तक अहम मिटना ना चाहे तब तक कोई मोक्ष नहीं। क्योंकि अहम माने अहम वृत्ति वो विचार से भी ऊपर होती है। विचार की कर्मों पर चलती है, किंतु वृत्ति विचारों की भी मालिक है। वो मन जो थोड़ी देर पहले दुर्योधन के प्रति आग उगल रहा था, युद्ध के लिए तत्पर था, मैदान के बीच में आकर वही कांपने लगता है, भागने लगता है, क्योंकि मोह की वृत्ति हावी हो गई, वृत्ति हावी हो जाती है। तो ashtavkra कह रहे हैं जनक से कि देख लो, कहीं यही हाल तो तुम्हारा नहीं है। कह रहे हैं कि ये कितना बड़ा आश्चर्य है जनक कि इंसान सब कुछ जानते हुए भी एक ही दलदल में बार बार गोते लगाता है। अपने जीवन में ही झांको ना, बच्चे करके, शादी करके, नौकरी चौकरी, सब से, इन सब से कैसी कैसी समस्याएं, कैसे कैसे बंधन जीवन में आते हैं, कितनी परेशानियां आती है, ये सब कुछ जानते हुए भी उसी दलदल में इंसान गोते लगाता है। क्योंकि अहंकार कहता है कि भैया इतना बड़ा संसार है और अभी हमारे पास समय बाकी है और पाने को बहुत कुछ शेष है, शायद जो अभी पाया नहीं उसमें कोई सार्थकता दिख जाए, शायद उसमें कोई शाश्वत हो, शायद वो अनित्य ना हो, शायद वो हमें तृप्त कर दे, तो अहम भविष्य से आशा बांधता है, शायद भविष्य में कोई चमत्कार हो, तो वो मुक्त नहीं होना चाहता। तो इसीलिए अहंकार होता है जो भयभीत होता है जब मुक्ति का विकल्प उपलब्ध होता है, क्योंकि अहंकार ने अपने लिए जो संसार रचा है उसमें सुरक्षा है और उसमें निश्चितता है, भले ही उसमें दुख भी हो, लेकिन मोक्ष होता है बिल्कुल असुरक्षा, बिल्कुल अनिश्चितता, बिल्कुल अपरिचितता को स्वीकार कर लेना, उसमें जीना। और अगर सब कुछ जानते हुए भी, सारी व्यर्थता, नित्यता, अनित्यता, क्षणभंगुरता, सब कुछ जानते हुए भी मुक्ति को, सत्य को नहीं चुन पा रहे हो, तो समझो कि ये अहंकार है जो बचा रहना चाहता है। किसी चीज की व्यर्थता, उसकी नश्वरता जानते हुए भी, बंधन को बंधन जानते हुए भी उसे नहीं छोड़ पा रहे हो, तो ये अहंकार है जो बंधन में कोई स्वार्थ देख रहा है। अगर सचमुच मोक्ष चाहिए तो सत्य की राह पर जो मिले उसे सहते चलो, सहते चलो, फिर चाहे अहंकार कोई भी बहाना दे। अहंकार के टूटे बिना, अहंकार के मिटे बिना कोई मोक्ष नहीं, कोई मुक्ति नहीं। मोक्ष के लिए अहंकार को ही यज्ञ की आहुति बनना होता है। जो बनने को तैयार है उसी के लिए मोक्ष है, मुक्ति है।